NCB ने शुक्रवार को aryankhan से जुड़े क्रूज ड्रग्स के समेत छह मामलों की जांच sameer wankhede से वापस ले ली है। इन मामलों की जांच एजेंसी ने दिल्ली स्थित अपनी संचालन इकाई में स्थानांतरित कर दी है। NCB मुख्यालय में deputy director general Sanjay Singh की टीम इसकी जांच करेगी। ये टीम शनिवार को mumbai पहुंचेगी और जांच का जिम्मा भी संभालेगी। बता दें कि NCB की संचालन इकाई का पूरे देश में क्षेत्राधिकार होता है और वर्तमान में इसका नेतृत्व डीडीजी संजय कुमार सिंह कर रहे हैं। संजय सिंह उन्नीस सौ छियानवे बेंच के ओडिशा कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। अधिकारियों ने कहा है कि दिल्ली NCB संचालन इकाई की एक टीम मामलों की जांच को आगे बढ़ाने के लिए mumbai में डेरा डालेगी। NCB के उप महानिदेशक मुथा अशोक जैन ने बताया कि कार्रवाई प्रशासनिक आधार पर की गई है और चूंकि इन छह मामलों की व्यापक और अंतर्राज्यीय प्रभाव है, इसलिए उन्हें दिल्ली में संचालन इकाई में स्थानांतरित कर दिया गया है। कई व्यक्तिगत और सेवा संबंधी आरोपों का सामना कर रहे वानखेड़े क्षेत्रीय निदेशक बने रहेंगे। NCB ने अभिनेता शाहरुख खान के बेटे aryankhan और अन्य दो को अक्टूबर की दरमियान रात को क्रूज मामले में गिरफ्तार किया था। आर्यन 30 अक्टूबर को जेल से रिहा हुए हैं। वानखेड़े मामले में एक स्वतंत्र गवाह द्वारा जबरन वसूली के प्रयास का दावा करने के बाद विभागीय सतर्कता जांच का सामना वो कर रहे हैं। अब एनसी के फैसले के बाद वानखेड़े के खिलाफ कई आरोप लग, लगा चुके महाराष्ट्र के मंत्री nawabmalik ने कहा है कि NCB अधिकारियों को मामले में हटाना अभी शुरुआत है, आगे बहुत कुछ बाकी है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता मलिक ने कहा कि aryankhan मामले समेत पांच मामलों से sameer wankhede को हटाया गया। कुल 26 मामले हैं जिनकी जांच की जरूरत है। ये तो बस शुरुआत है, सिस्टम को साफ करने के लिए अभी बहुत कुछ करना है और हम कर कर रहेंगे। पंजाब में साल 2022 में विधानसभा चुनाव होने हैं। वहीं पंजाब में आंतरिक कलह झेल रही कांग्रेस पिछली बार की तरह इस बार भी चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर से मदद ले सकती है। फिलहाल इसे लेकर पंजाब सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने संकेत दिए थे कि आगामी चुनाव में प्रशांत किशोर से मदद ली जा सकती है, जिसे लेकर पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष Navjot Singh Sidhu ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि इस पर अंतिम फैसला पार्टी आलाकमान करेंगे। दरअसल सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने बुधवार को विधायकों के साथ हुई बैठक में इस बात का जिक्र किया था कि पंजाब में कांग्रेस प्रभारी हरीश चौधरी ने उन्हें आगामी विधानसभा चुनाव जीतने के लिए प्रशांत किशोर की मदद लेने की सलाह दी है, जिस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए सिद्धू ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा कि अगर मुख्यमंत्री उन्हें नियुक्त करना चाहते हैं तो ये पार्टी आलाकमान तय करेंगी। आप बता दें कि साल 2017 में पंजाब में हुई विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने 117 में से 77 सीटें जीती थी, जिसका श्रेय कांग्रेस ने आईपीएसी के संस्थापक प्रशांत किशोर को दिया था। वहीं साल मार्च में पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने घोषणा करते हुए जानकारी दी थी कि प्रशांत किशोर उनके प्रमुख सलाहकार के रूप में कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। फिलहाल सितंबर में कैप्टन अमरिंदर सिंह के सीएम पद से इस्तीफा और कांग्रेस पार्टी छोड़ने के बाद उन्होंने अपनी एक नई पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस का गठन किया। इसके साथ ही वो पंजाब में कांग्रेस को हराने के लिए प्रमुख विपक्षी पार्टियों के साथ हाथ मिलाने की भी तैयारी लगातार कर रहे हैं।